आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा उबटन जो summer में आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मैजिकल साबित होने वाला है। आपने उबटन तो आज तक बहुत लगाए होंगे, लेकिन इस उबटन को एक बार आप ज़रूर ट्राई करना, ये कुछ डिफरेंट है। तो इस डिफरेंट उबटन को बनाने के लिए हम यहाँ पे लेंगे सबसे पहले जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है लाल मसूर दाल। जो मैं इसमें थोड़ा डिफरेंस देने वाली हूँ वो लाल मसूर दाल का ही है, क्योंकि उबटन हम सब बनाते हैं लेकिन उसमें ये सब जो इंग्रेडिएंट मैं डाल रही हूँ ये I think आपने नहीं कभी इस्तेमाल किया होगा, तो उसको एक बार आप ज़रूर इस्तेमाल करना। तो मैंने यहाँ पे ली है एक चम्मच लाल मसूर दाल, साथ में एक चम्मच मैंने राइस फ्लोर भी लिया हुआ है। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं ग्राम फ्लोर यानी कि बेसन। बेसन भी मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे वाइल्ड टर्मरिक। आपने किचन हल्दी डाल के अगर उबटन बनाया है तो एक बार आप वाइल्ड टर्मरिक डाल के उबटन ज़रूर बनाइए, क्योंकि किचन हल्दी की सौ गुना ज़्यादा ये हमारे फेस के लिए असरदायक होती है, क्योंकि जो किचन हल्दी होती है उसमें कलर वगैरह मिला होता है, इतनी ओरिजिनल नहीं होती है। लेकिन जो वाइल्ड टर्मरिक होती है ये खाने के योग्य तो नहीं होती है, लेकिन ये लगाने में हमारे लिए बहुत ज़्यादा असरदायक होती है और बहुत ही अच्छे इसमें गुण पाए जाते हैं। मैं अपनी हर रेमेडी में आप देखते हो कि वाइल्ड टर्मरिक ज़रूर यूज करती हूँ, तो ये मेरा फेवरेट इंग्रेडिएंट है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं रॉ मिल्क। रॉ मिल्क हम यहाँ पे ऐड करेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे रोज़ वाटर भी ऐड कर सकते हो, लेकिन रॉ मिल्क में लैक्टिक एसिड होता है जो आपके फेस पे ग्लो लाने में और क्लेंजिंग करने में आपके फेस की बहुत हेल्प करता है। तो इसको हम लोग अच्छे से खूब मिक्स करेंगे। अगर आपको ड्राई लगे तो आप इसमें एक एक चम्मच करके अपने अकॉर्डिंग दूध ऐड करते जाएंगे या फिर रोज़ वाटर जो भी आप डाल रहे हैं वो अपने अकॉर्डिंग आप इसमें एक एक चम्मच करके ऐड करते रहिएगा और इसको थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करते रहिएगा। जस्ट because इसमें राइस फ्लोर है और आ, मसूर दाल है तो इसमें हो सकता है कि थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में आपका मिल्क लगे, क्योंकि ये सब चीज़ें सोक करती हैं दूध को या फिर पानी को, तो इसलिए बहुत सारा इसमें डालना पड़ेगा आपको वाटर या फिर मिल्क। तो इसको अच्छे से खूब मिक्स करिएगा, अच्छी कंसिस्टेंसी में बना के फिर आप इसको फेस पे अप्लाई करिए। इसमें मैंने बेसन मिलाया है। बेसन हमारे फेस की अच्छे से अच्छी क्लेंजिंग करता है, नेचुरल क्लेंजर होता है, साथ ही साथ ही ग्लो प्रोवाइड करता है। इसमें मैंने मिलाई है लाल मसूर दाल जो बेबी पिंक कलर की होती है और ये हमारे फेस को भी बेबी पिंक करती है। साथ ही इसमें एंटी एजिंग एंटी एजिंग गुण होते हैं, एंटी एक्ने गुण होते हैं और बहुत ही फ़ायदेमंद होती है हमारे स्किन के लिए। सो, हमारा फेस पैक सूख चुका है, अब हम जा रहे हैं इसको वॉश करने। तो वॉश करने के बाद आप देख सकते हो कितना अच्छा पिंकिश ग्लो आया है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो में बताया था कि आप जो इंग्रेडिएंट यूज कर रहे हैं वो बहुत अच्छा फ़र्क देंगे आपके चेहरे पे, बाकी उबटन से बहुत अलग। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ये रेमेडी पसंद आई होगी, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और साथ ही साथ वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने फ्रेंड लोगों के साथ शेयर करना। मिलते हैं बाद में, तब तक के लिए राधे राधे।